हलो फ्रेंज आज हम बना रहे हैं केवल चावल से कैसी रेस्पी जो बहुत महिंगी भी पड़ेगी अगर आप बजार से लाओगे इसलिए घर पर बनाएगे बहुत कम खर्चों में घर पर घर की चीजों से मिठाई बनकर तयार हो जाएगी आज हम चावल से बना रहे हैं हमने लिया है चावल, चीनी, काजू, बदाम और नारियल का बुरादा, इलाइची चावल को हमने भूझ करके पीस लिया है उसके बाद हम एक कड़ाई लेंगे और उसमें चावल का आटा डाल लेंगे और इसे अच्छे से हम भूंज लेंगे इसे चलाते ही रहेंगे कम से कम हम 10 मेंट तक इसे भूंजेंगे जब तक हमारा आटा अच्छे से भूंज ना जाए गोल्डन हो जाएगा उसके बाद हम इसे एक अलग पिलेट में निकाल करके रख देंगे अब हम उसी कड़ाई में एक लीटर दूद डाल देंगे हमने एक लीटर दूद लिया था यह हमारा दूद फुल क्रीम है इसकी हमने मलाई नहीं निकाली है पहले से उबाल करके रख लिया था अब इससे दोबारा भी उबाल लेंगे जब मारा दूद खौलने लगेगा उसके बाद हम इसमें चीनी डाल देंगे हमने जितना आटा लिया था चावल का उतनी ही हमने चीनी लिया और उतना ही हमने नारियल का इसा हुए नारियल लिया है इसे भी हम दूद में डाल देंगी, उसके बाद हम दो इलाइची लिये, जिसे हमने कूर करके डाल दिया है और हम 4-5 काजू लिये थे, 4-5 बादाम, उन्हें भी हमने बारीक काट लिया था उसके बाद जो हमने भूंज करके आटा रखा था वो डाल देंगे और इसे चलाते ही रहेंगे नहीं इसमें बीच में गाड़ पड़ जाती है इसलिए इसे चलाते ही रहें गैस को सिलो करके नहीं दूर हमारा उपर आने लगता है थोड़ी देर में चलाते चलाते ये गाड़ा हो जाएगा देखो हमारा आटा गाड़ा होने लगा है इसे हम चलाते ही रहेंगे गैस को से लोकर रखेंगे जैसे हमारा आटा अच्छे से गाड़ा हो जाएगा उसके बाद हम इसमें एक चमच घी डाल देंगे जिससे हमारी जो मिठाई बना रहा है बहुत सौक्ट बनेंगी देखो हमारी चावल से कितनी अच्छी रेस्पी बन गई है कि वल चावल और दोच चीनी से बनाई है हमने अब हम एक पिलेट लेंगे और उसमें चमच घी डाल लेंगे और अच्छे से मिला देंगे पूरी पिलेट में और इसी में हम परोस देंगे जो हमने मिठाई बनाई है और इसे अच्छे से सैट होने के लिए रख देंगे जब हमाई मिठाई अच्छे से ठंडी हो जाएगी उसके बाद हम इसकी पीस काट लेंगे बादाम या आप फिस्ता किसी के साथ भी इसे कार्णिस का सकती है जो भी घर में हो ड्राइ फूड जब ठंडी हो जाएगी हमाई मिठाई उसके बाद हम इसकी पीस काट लेंगी आप भी घर पर जरूर बनाएगे एक बार तो जरूर ट्राइ कीजिए कमेंट करके जरूर बताना कि मेरा वेडियो आपको कैसा लगा